Hello friends, welcome to my channel NEEMA'S corner और मैं हूं नीमा। अभी कुछ टाइम पहले मैं गई थी घूमने और मैं रुकी थी Chomu Palace में। 300 साल से भी ज़्यादा पुराना महल है ये बेसिकली, मतलब चोमू जगह का नाम है और जो वहाँ के राजा होंगे ना उनका ये पैलेस है जिसे अब कन्वर्ट कर दिया गया है heritage hotel में। तो आप सोच सकते हो कि कितना ही ब्यूटीफुल होगा। हम लोग इस पिछली गर्मियों में गए थे बेसिकली अगस्त के टाइम पे। वीडियो बहुत लेट हो गया है I know, <laughs> but हाँ मज़ा मुझे बहुत आया इसलिए मैंने कहा आपके साथ शेयर करती हूँ। ये है Chomu Palace, नाम उतना मज़ेदार नहीं है बट हाँ जगह बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। दिल्ली से ये करीबन 250 किलोमीटर दूर है, चार साढ़े चार घंटे में आप पहुंच जाते हो और हम भी पहुंच चुके हैं Chomu Palace. जगह बहुत अच्छी है, बाहर से आपको ये नॉर्मल किले जैसा फील होएगा बट जब आप अंदर जाते हो ना तो believe me wow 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 ही निकलेगा आपके मुंह से। ये इतनी ब्यूटीफुल जगह है। आप देख सकते हो हम अभी किले की किनारे किनारे पे ही चल रहे हैं और हमें एंट्री करने में अभी देखना कितना टाइम लगेगा। ये इतना बड़ा होटल है कि मैं आपको क्या बताऊँ। दिल्ली से तो मतलब अगर आप घूमने जा रहे हो ना, आसपास जयपुर वगैरह घूमना चाहते हो तो आप एक बार यहाँ पर स्टे ज़रूर करना। मैं अगर मेरी बात करूँ तो मुझे ये होटल गज़ब का पसंद आया है और मैंने तो सोच रखा है कि मैं अभी एक आध बारी और जाऊँगी यहाँ पे। ये आप देख सकते हो, ये है इसकी एंट्री गेट। बेसिकली जो फाइनल एंट्री थी ना वो तो पीछे से थी, यहाँ तक हमारी गाड़ी आई थी। बच्चों को ये जगह बहुत अच्छी लगी और मेरी दिशा ने ना यहाँ देखते ही बोला मम्मी यहाँ पर तो ये जगह तो मैंने हाउसफुल मूवी में देखी है। तो I think यहाँ पर बहुत सारी पिक्चर्स की भी शूटिंग होती है, जो कि मुझे बाद में पता चला वहाँ पर फ़ोटोज़ लगी हुई थी कौन से हीरो हीरोइन यहाँ पर रुके हैं। तो उसमें से एक थी बोल बच्चन, हाउसफुल और Bhool Bhulaiyaa, बहुत सारी मूवीज़ की यहाँ पर शूटिंग हुई है। और आप देख सकते हो बिल्कुल किले का जो गेट होता है ना वो है। और हरियाली यहाँ पर इतनी ज़्यादा है, मतलब हम दिल्ली वालों को और क्या चाहिए, बच्चों को खेलने के लिए थोड़ी सी जगह और हमें थोड़ी सी हरियाली। और यहाँ पर इतनी हरियाली थी, जो गार्डन एरिया था ना वो बेहद खूबसूरत था यहाँ का। मतलब हर चीज़ आपको बिल्कुल ना राजा रजवाड़ों के ज़माने में ले जाएगी, जो कि बहुत अच्छा है। ये एंट्री है इसकी और आप देखोगे ऊपर झूमर वगैरह और आपके रूम में भी जो लाइटिंग लगी हुई है वो बेहद खूबसूरत है। और चाबी लेके हम लोग पहुंच गए हमारे रूम में। मेरे रूम से ये किले के अंदर जो है रूम, और आप देख सकते हो ये किले की जो एंट्री थी ना वहाँ से थी। और ये जो सेंटर में आपको इतना बड़ा जगह दिख रहा है, यहाँ पर बहुत सारी मूवीज़ की शूटिंग हुई है, चाहे वीर हो, Bhool Bhulaiyaa हो या फिर बोल बच्चन हो, बहुत सारी मूवीज़ यहाँ पर हैं। वैसे ये जगह जो पुराने ज़माने में यूज़ होती थी वो होती थी हाथी घोड़े बांधने के लिए, और अब ये बिल्कुल सिटिंग एरिया बन चुका है। बट क्योंकि हम लोग गए थे सड़ी गर्मी में तो कोई इंसान यहाँ पे बैठा नहीं था <laughs> और ना हम बैठे थे। रूम से मेरा व्यू बहुत अच्छा है और रूम का व्यू देखोगे ना आप, नॉर्मली जो साइज़ होते हैं ना होटल रूम के, उससे ये ट्रिपल था। जी हाँ, बहुत बड़ा रूम था ये। अगर मैं रूम के प्राइस की बात करूँ, ऑफ सीज़न में हम लोग गए थे तो हमें ये सिक्स टू सेवन थाउजेंड पड़ गया था। बट हाँ, आप बहुत अच्छी डील्स पा सकते हो, क्योंकि मेरी तो छोटी सिस्टर मेरे साथ गई थी, उसके हस्बैंड का काम ही Tour and Travel का है, तो हमें तो मस्त डील्स हमेशा मिल जाती हैं। आप भी अगर ट्राई करना चाहते हो तो उनका नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप मस्त डील्स ले सकते हो। हमें ये काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में मिल गया था, वैसे six to seven thousand rupees per day charge करते हैं। अगर आपकी डेस्टिनेशन वेडिंग अगर आप चाहते हो या फिर आप चाहते हो प्री वेडिंग शूट, जो कि आजकल बहुत ट्रेंड में है, तो यहाँ पर वो भी बहुत सारे होते हैं। और ये था रूम टूर मेरा। मैंने एक्चुअली सब कुछ शूट कर रखा था, व्लॉग तो मैंने नहीं बनाया, बट हाँ मैंने सब कुछ शूट ज़रूर कर रखा है जो मैंने सोचा था आपके साथ शेयर करूँगी। मेरे बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं जब ऐसी जगह पे जाते हैं, तो हमें भी बहुत अच्छा लगता है घूमना फिरना। और ये है रूम, बेड आप देख सकते हो। और मेरे बच्चों को पता है यहाँ पर <laughs> बेडरूम से ज़्यादा मज़ा वॉशरूम में आ रहा था, क्योंकि वहाँ पर उन्हें कुछ ऐसी चीज़ दिखी थी जो कि अनएक्सपेक्टेड था हमारे लिए। तो मेरे बच्चे कह रहे थे मम्मी रूम छोड़ो बाथरूम में आओ। <laughs> ये आप देखोगे ना इसका बाथरूम, और आपके मुंह से निकलेगा वाओ। <laughs> मतलब मेरे मुंह से तो यही निकला था लिटरली। और यहाँ पर लगा है एक बहुत ही बड़ा बाथ टब। ये बेसिकली जो जहाँ पर दिशा खड़ी है ना, वो था ड्रेसिंग रूम था बेसिकली। वॉशरूम यहाँ पर अलग से बना हुआ है एक कमरा। और ये जो था ना बाहर, यहाँ पर एक बाथ टब था और बाथिंग एरिया था और पूरा ड्रेसिंग एरिया आपका बना हुआ था। मतलब ये समझ लो कि जिस घर में मैं अभी रहती हूँ ना, वहाँ के मेरे बेडरूम से ज़्यादा बड़ा इनका बाथरूम था। <laughs> बिलीव मी, इतने बड़े बड़े बाथरूम और रूम्स देख के ना बहुत ही मज़ा आ जाता है। और ये हूँ मैं, बड़ी बुरी हालत थी क्योंकि चार घंटे का ट्रैवल करके आए थे गर्मी में। और अब नहाएंगे धोएंगे फ्रेश होएंगे। ये पहला होटल था ऐसा जिसमें वेटिंग मशीन भी थी रूम में। मतलब ये लोग चेक करना चाहते हैं कि हम इनका खाना खा के कितने मोटे हो गए। नहीं, एक्चुअली जहाँ पर फॉरेन कंट्री के जो टूरिस्ट होते हैं ना वो ज़्यादा रुकते हैं, वहाँ पर हमेशा वेटिंग मशीन आपको मिलेगी, क्योंकि वो लोग बड़े पंक्चुअल होते हैं डेली अपना वेट चेक करने के लिए। ये आप देख सकते हो, ये था इसका डाइनिंग एरिया। और मुझे लगता है कि यहीं पर शायद वो Bhool Bhulaiyaa के गाने की भी शूटिंग हुई थी। फुल ऑन मुझे तो ऐसा लग रहा था कि अभी मंजुलिका किसी दरवाजे से बाहर आ जाएगी। बिलीव मी, बहुत ही खूबसूरत फुल ऑन हेरिटेज फील आपको आती है, चाहे वो राजाओं की फ़ोटो देखो या आप ऊपर दीवार पे करी हुई पेंटिंग्स को देखो। और ये था गार्डन और बहुत ही मस्त, मज़ा आ गया। गर्मी थोड़ी ज़्यादा थी बट हाँ मज़ा बहुत आया। और स्विमिंग पूल देख के तो बच्चे बिल्कुल कूद पड़े। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वो सेलिब्रिटीज़ की फ़ोटोज़ यहाँ पर लगवाई हुई हैं जो इनके होटल्स में रुके हैं, चाहे ये बोल बच्चन पूरी टीम, क्योंकि वहाँ की तो उस मूवी की तो शूटिंग ही यहीं हुई थी। वीर मूवी की शूटिंग यहाँ पर हुई थी। इसके अलावा बहुत सारी मूवीज़ की शूटिंग हुई है यहाँ पर। डाइनिंग एरिया का ओवरव्यू आप देख सकते हो, बहुत ही अच्छी हाइट थी इसकी, मतलब दो फ्लोर जितनी हाइट थी, जिसमें बहुत ही बढ़िया झूमर लगे हुए थे। मुझे तो ये जो पेंटिंग्स होती है ना राजस्थानी वाली वॉल पेंटिंग्स जो दीवार पे करी हुई है, ये इतनी ब्यूटीफुल लगती है ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। और रात का नज़ारा, ओ माय गॉड, मतलब बहुत ही मस्त।
हर कमरे में लाइट जली हुई है और जब आप बैठते हो ना यहाँ पे, जैसे अभी शिवांश बैठा हुआ है, तो बहुत ही बढ़िया लुक आती है इसकी। ये जो किला है ना, ये रात को देख के तो आपको खुद बहुत सारी पिक्चर्स याद आ जाने वाली है कि मैंने अच्छा ये उसमें भी देखा था। ये तो जब Bhool Bhulaiyaa में उस गाड़ी की एंट्री हुई थी ना, तब मैंने देखा था। एक्चुअली Bhool Bhulaiyaa का आपको वाला सीन याद होगा जिसमें अक्षय कुमार और राजपाल यादव कहते हैं कि मेरी एक शंका है, <laughs> रेड कलर के बने होते हैं, पूरा पाउडर लगाया होता है उन्होंने लाल रंग का, वो यहाँ पर ही शूट हो रहा है। इसी किले को आप देख सकते हो वहाँ पे। तो मुझे ऐसी जगह जाना बहुत अच्छा लगता है जहाँ पर जो मैंने पहले किसी मूवी में देखी हो, मतलब एक ना बहुत ही मज़े वाली फीलिंग आती है वहाँ पे। तो अगर आप भी अपना प्री वेडिंग शूट करवाना चाहते हो या डेस्टिनेशन वेडिंग के लिए कोई बेस्ट जगह ढूंढ रहे हो ना, मैं तो आपको एडवाइस करूँगी कि यहीं पे करो। अभी तक मैंने तो दिशा के लिए यही फाइनल कर दिया बेसिकली <laughs> कि अगर मैं दिशा की कभी सोचूंगी ना डेस्टिनेशन वेडिंग, तो मैं तो भैया यहीं करवाऊँगी। अभी तक क्या मेरे को बहुत अच्छा होटल लगा ये, मैं अभी बहुत होटल्स में रुकी हूँ, बट ये सुकून वाली जो चीज़ थी ना वो यहाँ फील आई। क्योंकि देखोगे ना आप मेरे व्लॉग में आपको कोई लोग नहीं दिख रहे होंगे, बिल्कुल शांति थी यहाँ पे। हो सकता है इसलिए क्योंकि हम कोविड के टाइम पे गए थे, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ यहाँ पे नहीं थी, और होगी भी भीड़ भाड़ तो ये इतना बड़ा है कि आपको लोग वैसे ही नहीं दिखने वाले। देखो जब मैं इस तरीके के होटल्स में रुकती हूँ ना, मैं तो कहीं घूमने नहीं जाती। जयपुर में कम से कम सात आठ बारी घूमने जा चुकी हूँ, तो मुझे तो चाहिए भाई मैं ऐसे होटल में रुकूँ कि जहाँ पर मैं सिर्फ होटल में ही रहूँ, सिर्फ खाना पीना खाने के लिए बाहर चले गए तो चले गए, अदरवाइज़ मुझे घूमने कहीं नहीं जाना है। तो मैं हमेशा लग्जूरियस होटल्स ढूंढती हूँ जो हमें सस्ते ऑफर्स में भी मिल जाते हैं, क्योंकि भाई हमारे जवाई जी जो है ना वो बड़े ऑफर्स हमें दिला देते हैं। तो आप भी ट्राई कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया जगह है, मुझे तो कमाल की लगी। मैं हर होटल के बारे में ऐसा नहीं बोलती हूँ, बहुतों में रुकी हूँ, बट बोलती मैं उन्हीं के लिए हूँ जो मुझे पर्सनली बहुत अच्छे लगते हैं। तो आप भी ट्राई कर सकते हो, यहाँ पर रुकना चाहो तो रुक सकते हो। मुझे ये जगह बहुत अच्छी लगी। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कैसी लग रही थी उस दिन। मैं भी बहुत अच्छी लग रही थी। मैंने एक्चुअली ना <laughs> बोल कर कभी भी व्लॉग शूट नहीं कर पाती हूँ जब भी मैं कहीं घूमने जाती हूँ। अकेले होती हूँ तो ज़रूर कर लेती हूँ, बट मुझे हमेशा ऐसा लगता है ना यार कि दस लोग देखेंगे पता नहीं क्या सोचेंगे, वो कॉन्फिडेंस आज तक आया ही नहीं ज़िंदगी में। चार साल हो गए यूट्यूब पे, बट मुझे बहुत मज़ा आया और मेरे बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया क्योंकि इन्हें खेलने की जगह बहुत सारी मिल गई थी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाओगे। और भी बहुत सारे होटल्स की वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो कि मुझे अच्छे लगे हैं। जी हाँ, जो कि मुझे अच्छे लगे हैं और बिलीव करती हूँ कि आपको तो और भी ज़्यादा अच्छे लगेंगे। Thank you, thanks for watching, bye.